इस भारतीय biochemist के रिसर्च ने डीएनए और आरएनए में कैसे इंफॉर्मेशन इनकोड होती है वो पता लगाया, और ये इंफॉर्मेशन प्रोटीन के बनते समय कैसे यूज होती है वो भी। मैं बात कर रहा हूँ Har Gobind Khorana की। इन्होंने ही सबसे पहला आर्टिफिशियल जीन बनाया था जो कि फाउंडेशन बना जीन सिंथेसिस टेक्निक्स का, और साथ ही साथ एक नए फील्ड की शुरुआत हुई जो कि है सिंथेटिक बायोलॉजी। इनके कामों की वजह से आज हम gene engineering, gene editing, gene therapy ऐसी टेक्निक्स का इस्तेमाल कर पा रहे हैं, और इसकी वजह से हम फ्यूचर में कुछ ऐसी थेरेपीज ले सकते हैं जिससे कि हम लंबे समय तक जी सकें। इनको अपने ऐसे ही कामों के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में नोबेल प्राइज़ भी मिला। अच्छा लगा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।